दोस्तों आज हम आगए हैं जम्शेथपूर के विष्टूपूर खाव गले में विनोज पाव भाजी की फेमस पनी और अमुल बटर वाली इनकी एस्पेशल पाव भाजी खाने के लिए यहां की पाव भाजी जम्शेथपूर के लोगों के बिच काफी पॉपुलर है तो चल तो आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर आगए हैं विष्टूपूर जम्शेथपूर में और यहां की जो फेमस है विनोज पाव भाजी काफी पेमस है यहां पे लोगों के जुबान के इसका नाम रहता है और इसका टेस्ट तो अभी हम खाकर आपको बताएंगे तो य इसमें पाव भाजी के अलावा और क्या क्या रखते हैं मेरे पाव भाजी है अच्छा आपका नाम क्या ओभिया पिंटु कुमार तो आपके पाव भाजी में क्या खास है जो लोगों को मतलब इसने इतना पसंद करते हैं अब आप पब्लिकी ही बताएगा मेरे को पब्लिक क्वालिटी अच्छी रखते हैं लोगों को बतल दाता है और काफी हाइजिनिक इनका स्टॉल लग रहा है काफी नीट और क्लीन है तो भाजी क्या फ्रेश बनाते हैं हमारे पास सब फ्रेश मिलेगा अभी भी आपको खराब समान बासी अभी नहीं है अज तक युजे नहीं क क्या है भी या यह अपको एक बज़े से लेकर दस बज़े करते हैं संदे को में फुला रहते हैं सब यह देखेगा इस कौफ आजी मसाले में किने सारे क्रीम वेचिटेबल्स डाल रहे हैं और यह गया इनका बटर बटर भी या कौन सा यूज करते हैं यह मूल डिलिसियस है तो कॉलिटी की बात तो इन्होंने पहले ही कर दिया तो ऑवियस कॉलिटी सब कुछ की अच्छी है और यहां पर यह देखेगे भाजी बनाया जा रहा है और इनके तवे का साइज आप देख लीजे कितना बड़ा तवा है यह देखेगे इस तो मसाले डाले जा रहे हैं तो मैं अन्हें तो यह देखेग इसमें बहुत सारे मसाले डाले यह कसूरी मेल की डाला गया है वाव यह अरोमा को बहुत अच्छा आ रहे है यह क्या डाले में है अभी गिरेगी है टमाटर का इसका बंदा है गोवी है गाजर है सूला है टमाटर है पील्स है आलू है मटर है हमारे पास अब जब भी आई है अभी दो सुरुपिया किलो टमाटर हो लिए इतना है वहाँ समान आपको जैसे दीख रहा हूँ अच्छा तो देखे गाज यहां पर सब्सक्राइब कितने अच्छे से डाली हुई है तो यह देखे गाज यहां पर जाला जा रहा है इनका मसाल सब्सक्राइब का जो मसाला बना कर पहले से रखा जाता है और यह गया गाईज हरा हरा धनिया पता काफी खुबसूरत दिखने लगा भी है इसका प्राइस बता देजे भी या फुल 90 है अफ 50 हाफ 50 हाफ में कितना बाव मिल लें अच्छा तो यहां पर देखे यहां पर अमूल बटर में किस तरह से पाओ पाओ जो है उसे सेका जा रहा है जितने भी बन्स है वाँ किस तरह से दुगो दुगो के गुर सेका जा रहा है मारे देख लिए निए किसमी सारी मेर घंग बतल यहां पर से पाओ बाव भाजी अपर सेफामिल मल जाती है जिसके उपर से पनीर अच्छे से ग्रेट करके डाला हुआ है और धन्या पत्ता है साथ में आपको अनियन सलाद है और एक नीम्बू मिल जाते है तो चलिए खाते हैं और आपको बताते हैं इसका स्वाद कैसा है तो काफी सॉफ्ट है इसका बन जो है काफी सॉफ्ट और फ्र कि में वो स्वाद नहीं आता है नीम्बू मस्ट है और आपको बहुत ही टेस्टी एक्दम चैट पटा लग रहा है और नीम्बू उपर से डालने से ना वो सारा फ्लेवर एक्दम फूट के निकल रहा है और इसके उपर से जो फ्रेश धनिया पत्ता है बहुत अच्छा और इनकी भाजी भी काफी सिंपल है और एक्दम अच्छे से मैस्ट है आपको मटर के मटर मिल जाएगा इनकी भाजी में तो काफी सही है इसका टेस्ट और एड्रेस की बात की जाए तो आप खाओ गली विस्टुपूर आ जाहिए आप किसी से भी पूछ लीजे विनोत पा मिलती हूं आपको अगे फोट ब्लॉग में वीडियो अच्छी लगिए तो इसे लाइक किजेगा शेर जरूर किजेगा और इनकी अमूल वटर वाली पाव भाजी एक बार आकर जरूर खाईएगा अगर आप जब शेत्पूर में है तो एंक्स पूर वाचिंग ताटा लगाइगा झाले प्राँ कि अवाली एक बार पार आकर दोर वाली एक बार आसदोर ऑगर शेत्पूर ओली एक पर दोग अध़ जड़ झाले जवर वाली एक किछेगा शेत्ट वाली एक